मेरे पैरे देश्वासियों, नमस्कार। जब मैं मन की बात करता हूँ, तो ऐसा लगता है, जैसे आपके बीच, आपके परिवार के सदस्य के रुप में उपस्तित हूँ। हमारी छोटी छोटी बातें हैं, जो एक दुसरे को कुछ सिखा जाएं, जीवन के खटे मिठे अनुभव, जो जीवर के जीने की प्रेणा बन जाएं, बस यही तो है मन की बात, आज 2021 की जन्वरी का आखरी दिन है, क्या आप भी मेरी तरह सोच रहे हैं, कि अभी कुछी दिन पहले तो 2021 की शुरू हुआ था, लगता ही नहीं कि जन्वरी का पूरा महिना बिद गया है, समय की गती इसी को तो कहते हैं, कुछ दिन पहले की ही तो बात लगती है, जब हम एक दुसरे को शुप्खा मनाई दे र कोड़ी मनाई, मकर संक्रांती मनाई, पॉंगर बीहु मनाया, देश के अलग-अलग हिस्वों में त्योहारों की धूम रही, 23 जन्वरी को हमने नेताजी सुभासने दबोश की जन्वदीन को पराक्रम दिवस के तोर पर मनाया, और 26 जन्वरी को गनतंत्र दिवस की शांदा परेड भी देखी, राश्पती जी द्वारा संसत के संयुकत सत्र को समधन के बाद बजट सत्र भी शुरू हो गया है, इन सभी के बीच एक और कार्य हुआ, जिसका हम सभी को बहुत इंतिजार रहता है, ये हैं पत्म पुरसकारों की गोश्णा, राष्ट ने असाधरन कार कर रहें लोगों को, उनकी उबलबतियां और मानवता के प्रती उनके योगदान के लिए सम्मानित किया, इस साल भी पुरसकार पाने वालों में बेलोग शामीद है, जिनोंने अलग-अलग शेत्रों में बहतरीन काम किया है, अपने कामों से किसी का जीवन बढ़ला है, दे मिनी स्तर पर काम करने वाले अनसंग हिरोज को पदम सम्मान देने की जो परमपरा देश ने कुछ वर्ष पहले शुरू की थी, वो इस बार भी कायम रखी गई है, मेरा आप सभी से आगरह है, कि इन लोगों के बारे में, उनके योगदान के बारे में, जरूर जाने, वो इससे कितनी प्रणा मिलती है, इस महेने क्रिकेट पीछ से भी बहुत अच्छी खबर मिली, हमारी क्रिकेट टीम ने शुरू आती दिक्कतों के बाद, सांदार वापसी करते हुए, औस्टेलिया में सिरीज जीती, हमारे खिलाडियों का हाड़ वर्क और टिम वर्क प्र जान देख, देश भहुत दुखी भी हुआ, हमें आने वाले समय को नई आशा और नविंता से भरना है, हमने पिछले साल असाधारन संयम और साहस का परिशे दिया, इस साल भी हमें कड़ी महनत करके अपने संकल्पों को सिद्ध करना है, अपने देश को और तेज गती से आ आगे ले जाना है। वैक्सिन प्रोग्रेम चला रहा है आप जानते हैं और भी ज़्यादा गर्विकी बात क्या है हम सबसे बड़े वैक्सिन प्रोग्रेम के साथ ही दुनिया में सबसे तेज गती से अपने नागरिकों का वैक्सिनेशन भी कर रहे हैं स्रिफ 15 दिन में भारत अपने 30 लाग से ज़्यादा करोना वरियर का ठिका करन कर चुका है जबकि अमेरिका जैसे समरुद्य देश को इसी काम में 18 दिन लगे थे और ब्रिटेन को 36 दिन साथ्यों Made in India Vaccine आज भारत की आत्म निर्फ़रता का तो प्रतिक है ही भारत के आत्म गौरो का भी प्रतिक है नमो एप पर यूपी से बाईहिमांसु यादव ने लिखा है कि मेडीन इंडिया वैक्सिन से मन में एक नया आत्मविश्वास आ गया है मदुरई से किर्ती जी लिखती हैं कि उनके कई विदेशी दोस्त उनको मेसेज भेज़ कर भारत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं किर्ती जी के दोस्तों ने उन्हें लिखा है कि भारत ने जिस तरह कोरोना से लड़ाई में दुनिया की मदद की है उससे भारत के बारे में उनके मन में इज्जत और भी बढ़ गई है किर्ती जी देश का ये गवरोगान सुनकर मन की बात के स्रोताओं को भी घर्व होता है आजकल मुझे भी अलग-अलग देशों के राष्टपती और प्रधानन्तियों के तरफ से भारत के लिए ऐसे ही संदेश मिलते हैं आपने भी देखा होगा अभी ब्रजील के राष्टपती ने ट्वीट करके जिस तरह से भारत को धन्यवाद दिया है वो देखकर हर भारतिवों कितना अच्छा लगा हजारों किलोमेटर दूर दुनिया के दूर सुदूर कौने के निवासियों को रामायन के उस प्रसंग की इतनी गहरी जानकारी है उनके मन पर गहरा प्रभाव है ये हमारी संस्कृति की विशेस्ता है साथियों इस वेक्षिनेशन कारक्यम में आपने एक और बात पर अवशेध्यान दिया होगा संकट के समय में भारत दुनिया की सेवा इसलिए कर पा रहा है क्योंकि भारत आज दवाओं और वेक्षिन को लेकर सक्षम है आत्म निर्भर है यही सोच आत्म निर्भर भारत अभियान की भी है भारत जितना सक्षम होगा उतनी ही अधिक मानवता की स्यवा करेगा उतना ही अधिक लाब दुनिया को होगा मेरे प्यारे देश्वासियों हर बार आपके धेर सारे पत्र मिलते हैं नमो एप और माय गौव पर आपके मेसेजीज, फॉन कॉल्स के मार्ध्यम से आपकी बाते जानने का अफसर मिलता है इनी संदेशों में एक ऐसा भी संदेश है जिसने मेरा ध्यान खीचा, ये संदेश हैं बहन प्रियंका पांडी जी का 23 साल की बेटी प्रियंका जी हिंदी साहित्ते की विद्यार्थी नहीं है और विहार के सिवान में रहती है प्रियंका जी ने नमो एप पर लिखा है कि वो देश के 15 घरेलू परेटन सलो पर जाने के मेरे सुझाओ से बहुत प्रेलित हुई थी इसलिए एक जन्वरी को वो एक जगह के लिए निकली जो बहुत खास थी वे जगह थी उनके घर से 15 किलोमेटर दूर देश के पहले राश्पती डॉक्टर राजेंदर प्रसाजी का पैतरुप निवास प्रियंका जी ने बड़ी सुन्दर बात लिखी है कि अपने देश की महान विभूतियों को जानने की दिशा में उनका ये पहला कदम था प्रियंका जी को वहां डॉक्टर राजेंदर प्रसाजी द्वारा लिखी गई पुष्टे के मिली अनेक एतिहासिक तस्फिरें मिली वाकई प्रियंका जी आपका ये अनुभव दूसरों को भी प्रेरित करेगा साथियों इस वर्ष से भारत अपनी आजादी के 75 वर्ष का समहारो अमृत महोत्सव शुरू करने जा रहा है ऐसे में ये हमारे उन महानायकों से जुडी स्थानिये जगवा का पता लगाने का बहतरीन समय है जीन की वजह से हमें आजादी मिली साथियों हम आजादी के आंदोलन और बिहार की बात कर रहे हैं तो मैं नमो एप पर ही की गई एक और टिपणी की भी चर्चा करना चाहूँगा मुंगेर के रहने वाले जैराम विपलव जी ने मुझे तारापूर शहित दिवस के बारे में लिखा है 15 फरवरी 1932 1932 को देश भक्तों की एक टोली के कई वीर नवजवानों की अंग्रेजों ने बड़ी ही निर्ममता से हत्या कर दी थी उनका एक मात्र अप्रादिय था कि वे बंदे मात्रम और भरत मा की जय के नारे लगा रहे थे मैं उन शहीदों को नमन करता हूँ और उनके साहस का स्रद्धापूर वक्स मरान करता हूँ मैं जैराम विप्लवजी को धन्यवाद देना चाहता हूँ वेक ऐसी घटना को देश के थामने लेकर आये जिस पर उतनी चर्चा नहीं हो पाई जितनी होनी चाहिए थी मेरे प्यारे देश्वासियों भारत के हर हिस्से में हर शहर, कस्बे और गाउं में आजाजी के लड़ाई पूरी ताकत के साथ लड़ी गई थी भारत भूमी के हर कौने में ऐसे महान सपूतों और विरांगनाओं ने चन मलिया जिनोंने राष्ट के लिए अपना जीवन जोचावर कर दिया ऐसे में यह बहुत महतोपुन है कि हमारे लिए किये गए उनके संगर्शों और उनसे जुड़ी यादों को हम संजोकर रखे और इसके लिए उनके बारे में लिखकर हम अपनी भावी पीडियों के लिए उनके इस मृतियों को जीवित रख सकते हैं मैं सभी देशवासियों को और खास करके अपने युवा साथ्यों को आवान करता हूँ कि ये देश के स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में आजादी से जुड़ी घटनाओं के बारे में लिखे अपने इलाके में स्वतंत्रता संग्राम के दौर की विर्ता की गाताओं के ब उत्तम सरद्धान्जरी होगी यंग राइटर्स के लिए इंडिया 75 के निमीत एक इनिशेटिव शुरू किया जा रहा है इससे सभी राज्यों और भाषाओं के युवा लेखकों को प्रोचान मिलेगा देश में बड़ी संख्या में ऐसे विश्यों पर लिखने वाले द्यान होगा हमें ऐसी उभरती प्रतिभावों की पूरी मदद करनी है इससे भविश की दिशा निर्धारित करने वाले थौट लीडर्स का एक वर्ग भी तयार होगा मैं अपने युवा मित्रों को इस पहल का हिस्सा बनने और अपने साहितिक कौशल का अधिक से अधिक उ प्रोताओं को क्या पसंद आता है ये आप ही बहतर जानते हैं लेकिन मुझे मन की बात में सबसे अच्छा ये लगता है कि मुझे बहुत कुछ जानने सिखने और पढ़ने को मिलता है एक प्रकार से परोक्षरूप से आप सबसे जुड़ने का उसर मिलता है किसी का प्रयास किसी का जजबा किसी का देश के लिए कुछ कर गुजर जाने का जुनून ये सब मुझे बहुत प्रेरित करते हैं उर्जा से भर देते हैं हैदराबाद के बोहिन पल्दी में एक स्थानिय सब्जिमंडी किस तरह अपने दाहित्व को निभा रही है ये पढ़कर भी मुझे बहुत अच्छा लगा हम सब ने देखा है कि सब्जिमंडिया में अनेक वजहों से काफी सब्जी खराब हो जाती हैं ये सब्जी इधर उदर फैलती हैं गंगी भी फैलाती हैं लेकिन बोहिन पल्दी की सब्जिमंडी ने ताय किया कि हर रोच बचने वाली इन सब्जियों को ऐसे ही फैका नहीं जाएगा सब्जी मंडी से जुड़े लोगों ने ताय किया इससे बिजली बनाए जाएगी बेकार हुई सब्जियों से बिजली बनाने के बारे में शाहेदी आपने कभी सुना हो यही तो इनोवेशन की ताकत है आज बोहिन पल्दी की मंडी में पहल जाने की यात्रा है वहां हर दिन करीब 10 टन वेश्ट निकलता है इसे एक प्लांट में एकटा कर लिया जाता है प्लांट के अंदर इस वेश्ट से हर दिन 500 यूनिट बिजली बनती है और करीब 30 किलो बायो फ्यूल भी बनता है इस बिजली से ही सब्जी मंडी में रोशनी ह होती है और जो बनता है उससे मंडी की केंटीन में खांहा बनाया जाता है है ने कमाल का प्रयास ऐसा ही एक कमाल हर्याना के पंच कुला की बड़ाऊथ ग्राम पंचैत ने बी एक कर grass calendarाइस पंचायत के ख्षेतने में पानी की निकासी की समस्या थी इस वजह से गंदा से भी वेल्ट क्रेट करेंगी ग्राम पंचायते पुरे गाउं से आने वाले गंदे पानी को एक जगह इखर्टा करके फिल्टर करना शुरू किया और फिल्टर किया हुआ ये पानी अब गाउं के किसान खेतों में सिचाई के लिए इस्तिमाल कर रहे हैं यानि प्रदुशान गंदगी और बिमार्यों से चुटकारा भी और खेतों में सिचाई भी साथियों परियावरन की रक्षा से कैसे आमदनी के रास्ते भी खुलते हैं इसका एक उधारन अरुनाचल प्रदेश के तवांग में भी देखने को मिला अरुनाचल प्रदेश के इस पहड़ी इलाके में सदियों से मोन-शुगु नामक्या एक पेपर बनाये जाता है एक कागज यहां के स्थानीय शुगु शैंग नामके एक पौधे की चाल से बनाते हैं इसलिए इस इस कागज को बनाने के लिए पैड़ों को नहीं काटना पड़ता है इसके अलावा इसे बनाने में किसी क chemical का इस्तेमाल भी नहीं होता है यानी यह कागज परिववरण के लिए भी सुरक्षित हैं और स्वास्त के लिए भी एक वो भी समय था जब इस कागज का निर्यात होता था लेकिन जब आधुलिक तक्निक से बड़ी मात्रा में कागज बनने लगे तो ये स्थानिय कला बंध होने की कगार पर पहुँच गई अब एक स्थानिय सामाजिक कार करता गौंबु ने इस कला को पुनरजीवित करने का प्रयास किया है इससे यहां के आदिवसी भाई बेनों को रोजगार भी मिल रहा है मैंने एक और खबर केरल की देखी है जो हम सभी को अपने दाईतों का एसास कराती है केरल के कोटियम में एक दिव्यांग बुजूर्ग है एनेस राजपन साब राजपन जी परालिसिस के कारण चलने में असमर्थ है लेकिन इस से स्वच्छता के प्रति उनके समर्पन में कोई कमी नहीं आई है वो पिछले कई सालों से नाउ से व्यमनाड जील में जाते हैं और जील में फैकी गई प्लास्टिक की बोटलें बहार निकाल करके ले आते हैं सोचिए राजपन जी की सोच कितनी उची है हमें भी राजप्पन जी से प्रहणा लेकर स्वच्छता के लिए जहां संभव हो अपना योगदान देना चाहिए मेरे पैरे देश्वासियों कुछ दिन पहले आपने देखा होगा अमेरिका के सैन फ्रांसिसको से बंगलूरू के लिए एक नौन स्टॉप फ्लाइट की कमान भारत की चार विमेन पाइलेट्स ने संभाली दस हजार किलोमेटर से भी जादा लंबा सा भरताय करके ये फ्लाइट सवाद दो सो से अधिक यात्रियों को भारत लेकर आई आपने इसमार 26 जन्वरी की परेड में भी गौर किया होगा जहां भारतिय वायुसेना की दो विमेन अफिसर्स ने नया इतिहास रच दिया है छेत्र कोई भी हो देश की महलाओं की भागिदारी लगातार बढ़ रही है लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि देश के गाउं में हो रहे इसी तरह के बढ़लाव की उतनी चर्चा नहीं हो पाती इसलिए जब मैंने एक खबर मद्यप्रदेश के जबलपूर की देखी तो मुझे लगा कि इसका जिक्रतों मुझे मन की बात में जरूर करना चाहिए एक राइस मिल में दिहाडी पर काम करती थी कोरोना वैश्विक महामारी ने जिस तरह दुनिया के हर व्यक्ति को प्रभावित किया उसी तरह ये महलाएं भी प्रभावित हुई उनकी राइस मिल में काम रूख गया स्वाभावित है कि इसे आमनी की भी दिक्कत आने लगी लेकिन ये निराश नहीं हुई इन्होंने हार नहीं मानी इन्होंने ताह किया कि ये साथ मिल कर अपनी खुद की राइस मिल शुरू करेगी जिस मिल में ये काम करती थी वो अपनी मशिन भी बेचना चाहती थी इन में से मीना रहंग डाले जी ने सब महिलाओं को जोड़ कर स्वयम सहायता समू बनाया और सबने अपने बचाई हुई पुझी से पैसा जुटाया जो पैसा कम पड़ा उसके लिए आजीवी का मिशन के तहट बैंक से कर्ज ले लिया और अब देखिए इन आदिवासी बेहनों ने वही राइस मिल खरीड ली जिसमें वो कभी काम किया करते थी आज वो अपनी खुद की राइस मिल चला रही है इतने ही दिनों में इस मिलने करीब तीन लाख रुपिय का मुनाफ़ा भी कमा लिया है इस मुनाफ़े से मिनाजी और उनकी साथी सबसे पहले बैंक का लोन चुकाने और फिर अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए तैयारी कर रही है कोरोना ने जो परिस्तित्यां बनाई उससे मुकाबले के लिए देश के कौने कौने में ऐसे अध्भूत काम हुए है मेरे प्यारे देश्वासियों अगर मैं आपसे बुंदेल खंड के बारे में बात करूँ तो वो कौन सी चीजे है जो आपके मन में आएगी इत्यास में रूची रखने वाले लोग इस ख्षेत्र को जहांसी की रानी लक्ष्मवाय के साथ चोड़ेंगे वही कुछ लोग सुन्दर और सांत और्चा के बारे में सोचेंगे कुछ लोगों को इस ख्षेत्र में पढ़ने वाली अत्यदिक गर्मी की भी याद आ जाएगी लेकिन इन दिनों यहां कुछ अलग हो रहा है जो काफी उत्सावर्दक है और जिसके बारे में हमें जरूर जानना चाहिए पिछले दिनों जांसी में एक महने तक चलने वाला स्ट्रॉबरी फेस्टिवल शुरू हुआ हर किसी को अश्चेरे होता है स्ट्रॉबरी और बुंदेलखन लेकिन यही सच्चाई है अब बुंदेलखन में स्ट्रॉबरी की खेती को लेकर उत्साब बढ़ रहा है और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निवाई है जांसी की एक बेटी गुर्लिन चावला ने लोकी छात्रा गुर्लिन ने पहले अपने घर पर और फिर अपने खेत में स्ट्रॉबरी की खेती का सफल प्रयोग कर ये विश्वात जगाया है कि जांसी में भी ये हो सकता है जांसी का स्ट्रॉबरी फेस्टिवल स्टे एट होम कंसेप पर जोर देता है इस महोत्सव के माद्यम से किसानों और युवाओं को अपने घर के पीशे खाली जगे पर या छट पर टैरेस गार्डन में बागवानी करने और स्ट्रॉबरी जुगाने के लिए प्रोसाइद क कच्की रेतिली जमीन पर भी होने लगी हैं किसानों की आई बढ़ रही हैं साथियों स्ट्रॉबरी फेस्टिवल जैसे प्रयोक इनोवेशन की स्परीट को तो प्रदसित करते ही हैं साथ ही यह भी दिखाते हैं कि हमारे देश का क्रिशिक शित्र कैसे नई टकलोरजी को अपना रहा हैं साथियों खेति को आधुनिक बनाने के लिए सरकार प्रतिवत्द है और अनेक कदम उठावी रही हैं सरकार के प्रयास आगे भी जारी रहेंगे मेरे पहरे देशवासियों कुछी दिन पहले मैंने एक वीडियो देखा वह वीडियो पस्चिम मंगाल के वेश्ट मिद्नापुर्स्थित नया पिंगला गाउं के एक चित्रकार सरमुद्दिन का था वो प्रसंदता व्यक्त कर रहे थे कि रामायन पर बनाई उनकी पैंटिंग दो लाख रुपे में भीकी है इससे उनके गाउंवालों को भी काफी खुशी मिली है इस वीडियो को देखने के बाद मुझे इसके बारे में और अधिक जानने की इत्सुकता हुई इसी क्रम में मुझे पस्चिम मंगाल से जोड़ी एक बहुत अच्छी पहल के बारे में जानकारी मिली है जिसे मैं आपके साथ जरूर साजा करना चाहूँगा परेटन मंत्राले के रीजिनल आफिस ने महिने की शुरू में ही बंगाल के गावों में एक इनक्रडिबल इंडिया विकेंड गेट्वे की शुरुआत की इसमें पस्चिम बिदनापूर, बांकूरा, बीर्भूम, पुरूलिया, पुर्वबर्धवान वहां के हस्त सिल्प कलाकारों ने विजिटर्स के लिए हैंडिक्राप बर्शॉप आयोजित की मुझे यह भी बताया गया कि इनक्रडिबल इंडिया विकेंड गेट्वेक के दोरान हैंडिक्राप्स की जो कुल बिक्री हुई वो हस्त सिल्प कारों को बहत प्रोसाइद करने वाली हैं देश भर में लोग भी नए नए तरीकों से हमारी कलाको लोगप्रिये बना रहे हैं कोडिशा के राउर केला की भागिसरी साउ को देख ली चीए वैसे तो वह इंजिनेरिंग की छात्रा है लेकिन पिछले कुछ महनों में उन्होंने पट्ट चीट्र कला को सिखना शुरू किया और उसमें निफुनता हासिल कर ली है लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्होंने पेंट कहां किया soft stones soft stones पर college जाने के रास्त में भागेश्री को इस soft stone मिले उन्होंने इन्हें एकत्र किया और साफ किया बाद में उन्होंने रोजाना दो गंटे इन पत्थरों पर पट्ट चित्र style में पेंटिंग की वह इन पत्थरों को पेंट कर उन्हें अपने दोस्तों को गिप करने लगी लोकडाउन के दोरान उन्होंने बातलों पर भी पेंट करना शुरू कर दिया अब तो वो इस आर्ट पर बक्षवबिक आयुजित करती हैं कुछ दिन पहले ही सुभाज बाबू की जैनती पर भागिस्री ने पत्थर पर ही उन्हें अनोखी सरधांजली दी मैं भविश के उनके प्रयासों के लिए शुपकामनाई देता हूँ आर्ट एंड कलस के जरिये बहुत कुछ नया सिखा जा सकता है किया जा सकता है जारखन के दुमका में किये गए एक ऐसे ही अनुपम प्रयास के बारे में मुझे बताया गया यहां मिडल स्कूल के एक प्रिंसिपल ने बच्चों को पढ़ाने और सिखाने के लिए गाउं की दिवारों को ही अंग्रेजी और हिंदी के अक्षनों से पेंट करवा दिया साथी उसमें अलग-अलग चीत्र भी बनाए गए है इससे गाउं के बच्चों को काफी मदद मिल रही है मैं ऐसे सभी लोगों का अभिननन करता हूँ जो इस प्रकार के प्रयासों में लगे है मेरे पहरे देश्वासियों भारत से हजारों किलोमिटर दूर कई महासागरों महाद विपों के पार एक देश है जिसका नाम है चीले भारत से चीले पहुंचने में बहुत अधिक समय लगता है लेकिन भारतिय संस्कृति के खुश्बू वहाँ बहुत समय पहले से ही फ्यली हुई है एक और खास बात ये है कि वहाँ पर योग बहुत अधिक लोगप्रिय है आपको यह जानकर अच्छा लगेगा कि चीले की राजधानी शेंक्यागों में तिस से जादा योग विद्याले है चीले में अंतराष्टिय योग दिवस भी बड़े ही उत्साह से मनाया जाता है मुझे बताया गया है कि हाउस अब डेपुटीज में योग दिवस को लेकर बहुती गर्मजोशी भरा महोल होता है कोरोना के इस समय में इम्मुनिटी पर जोर और इम्मुनिटी बढाने में योग की ताकत को देखते हुए अब वे लोग योग को पहले से कहीं जजादा महत्व दे रहे हैं चीले की कॉंग्रेस यानि वहां की पर्लमेंट ने एक प्रस्ताव पारित किया है वहाँ चार नमेंबर को नेशनल योगा डेग गोसित किया गया है अब आप ये सोच सकते हैं कि आखिर चार नवंबर में ऐसा क्या है चार नवंबर 1962 को ही चीले का पहला योग संस्तान होजे राफाल एस्ट्राडा द्वारा स्थापित किया गया था इस दिन को नेशनल योगा डेगोशित करके एस्ट्राडाजी को भी सरद्धानली दी गई है चीले की पर्लमेंट द्वारा यह एक विशेश सम्मान है जिस पर हर भारतिय को घर्व है वैसे चीले की संसत से जुड़ी एक और बात आपको दिल्चस्प लगेगी चीले सिनेट की वाइस प्रेशिडन का नाम रविंदरनाथ ट्विंटे रौस है उनका यह नाम विश्व कभी गुरुदेव टैगोर से प्रेजित होकर रखा गया है मेरे प्यारे देशवासियों माय गौपर महराश्टर के जालना के डॉक्टर स्वपनिल मंत्री और केरल के पलककर के प्रहला राजगोपान ने आगर किया है कि मैं मन की बात मैं सड़क सुरक्षा पर भी आपसे बात करूँ इसी महने 18 जन्वरी से 17 फरवरी तक हमारा देश सड़क सुरक्षा माह यानि रोड सेफ्टी मंध भी मना रहा है सड़क हाथ से आज हमारे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में चिंता का विशय है आज भारत में रोड सेफ्टी के लिए सरकार के साथ ही व्यक्तिगत और सामोईक स्तर पर कई तरयार के प्रहास भी किये जा रहे हैं जीवन बचाने के इन प्रयासों में हम सब को सक्रिय रूप से भागिदार बनना चाहिए साथियों आपने ध्यान दिया होगा बॉरडर रोड और नैजिशन जो सड़के बनाती हैं उससे गुजरते हुए आपको बड़े ही इनोवेटिव स्लोगन्स देखने को मिलते हैं या फिर बी मिश्टर लेट धैन लेट मिश्टर ये स्लोगन्स सड़क पर सावधानी बरतने को लेकर लोगों को जागरूप करने में काफी प्रभावी होते हैं अब आप भी ऐसे ही इनोवेटिव स्लोगन्स या कैच फ्रेसिज माई गौर पर भेज सकते हैं आपके अच्छे स्लोगन्स भी इस अभ्यान में उप्योग किये जाएंगे साथियों रोड सेफ्टी के बारे में बात करते हुए मैं नमो एपर कोलकता की अपणा दास जी की एक पोस्ट की चर्चा करना चाहूँगा अपणा जी ने मुझे फास्ट्रेक प्रोग्रेम पर बात करने की सला दी है उनका कहना है कि फास्ट्रेक से यात्रा का अनुभवी बदल गया है इससे समय की तो बचत होती है टोल प्राजा पर रुकने केस पैमेंट की चिंता करने जैसी दिक्कते भी खत्म हो गई है अपणा जी की बात सही भी है पहले हमारे यहाँ टोल प्राजा पर एक गाड़ी को आउसतन साथ से आठ मिनिट लग जाते थे लेकिन फास्ट एक आने के बाद यह समय आउसतन सिर्फ डेड़ दो मिनिट रह गया है टोल प्राजा पर वेटिंग टाइम में कमी आने से गाड़ी के इंधन की बचत भी हो रही है इससे देश वाजियों के करीब 21,000 करोड प्रे बचने का अनुमान है यानि पैसे की भी बचत और समय की भी बचत मेरा आप सभी से आग रहें कि सभी दिसान निर्दोस्ट का पानन करते हुए अपना भी ध्यान रखे और दूसरों का जीवन भी बचाएं मेरे प्यारे देश वासियों हमारी यहां कहा जाता है हमारे एक एक प्रयात से ही हमारे संकल्प सिद्ध होते हैं इसलिए 2021 की सुरुआत जिन लक्षों के साथ हमने की है उनको हम सब को मिलकर ही पुरा करना है तो आईए हम सब मिलकर इस साल को सार्थक करने के लिए अपने अपने कदम बढ़ाए आप अपना संदेश अपने एडियाज जरूर भेजते रहेगा अगले महेने हम फिर मिलेंगे इतिविदा पुनर मिलना आए